Hello guys, this is Gulshan Kumar and welcome back to our YouTube channel. Guys, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोग एक सिंपल तरीके से hand stand किस तरह से कर सकते हो। तो मैं आपको कुछ सीक्रेट ट्रिक्स भी बताऊंगा जिससे आप लोग बहुत ही आसानी से hand stand सीख जाओगे। तो आपके लिए एक लास्ट में सरप्राइज है, तो वीडियो लास्ट तक देखना, ठीक है ना? तो लास्ट ज़रूर देखना। तो देखो, सबसे पहले अगर आपको हैंड बैलेंस सीखना है तो आपको बहुत सारी मेहनत यहाँ पे करनी होती है। जितना आप लोग हार्ड वर्क करोगे उतनी ही जल्दी आप लोग सीख पाओगे, आसानी से सीख पाओगे। देखो, मेरा मतलब है कि आसानी से मैंने बोला तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग बिल्कुल ही आसानी से सीख जाओगे, बस लेटे लेटे सोए सोए सीख जाओगे, ऐसा नहीं है। आपको हार्ड वर्क करना होगा तभी आप लोग सीख सकते हो। तो हार्ड वर्क किस तरह से करना है, तो एक सीक्रेट तरीके से करना है, स्मार्ट वर्क करना है। तो चलो मैं अपना आज का वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो गाइस देखो, सबसे पहले अगर आपको hand stand करना है तो सबसे पहले आपको पुशअप करना होगा इस तरह से, जिससे आपकी जो हाथ है वो थोड़ी मजबूत हो सके, जिससे आप लोग अपना बॉडी का वेट अपने हाथ से ऊपर उठा सको, ठीक है। तो आपको पहले पुशअप ही लगाना होगा। देख लो, इस तरह से आपको कम से कम पंद्रह पुशअप आप लोग लगा लो। तो गाइस देखो, फिर आपको करना होता है हैंड बैलेंस वॉल के सहारे। तो वॉल के सहारे किस तरह से करना है, सबसे पहले अगर आप लोग इस तरह से और पैर पीछे से इस तरह से रखने की कोशिश करोगे तो आप लोग गिर सकते हो, ठीक है ना। तो देखो, सबसे पहले आपको इस तरह से करना है। देख लो, आपको अपना हाथ इस तरह से रखना है नीचे और पैर को इस तरह से ऊपर रखना है, इस तरह से आप लोग देख लो, इस तरह से, इस तरह से रखने की कोशिश करो आप लोग। तो देखो, ये जो हमारी एक्सरसाइज हो गई वो आपको करना है कम से कम सात आठ दिन तक आप लोग इसे ही ट्राई करो। तो इसे ट्राई करने के बाद में देखो, और हाँ, आप लोगों को मैं एक बात और बोलना चाहता हूँ कि अगर आप लोग कोई भी क्वेश्चन वगैरह मुझसे पूछना चाहते हो या फिर बात करना चाहते हो तो आप लोग मुझे Instagram पे फॉलो कर लो। मुझे Instagram पे फॉलो करने के लिए टाइप करना K U M A R G U L S H A N seven four five, ये टाइप करके वहाँ पे मुझे फॉलो करना, मैसेज करना। आपके मैसेज का मैं बहुत ही ज़्यादा रिप्लाई दूंगा और अक्सर वहाँ पे मैं लाइव भी आता रहता हूँ, तो आप लोग मुझसे लाइव भी बात कर सकते हो। तो देखो, जब आप लोग इस तरह से कर लेते हो तो उसके बाद में आपको इस तरह से करना है, इस तरह से वॉल के सहारे ही देख लो, आपको अपना पैर इस तरह से ऊपर लेकर जाना है, इस तरह से। बॉडी को सीधा करने की कोशिश करो।
ये भी आपको कम से कम सात दिन करना है, ठीक है ना। तो ये जब आप लोग कर लेते हो उसके बाद में आपको क्या करना होता है, उसके बाद में अब आपको पीछे की तरफ से इस तरह से हैंड बैलेंस करना है। देख लो आप सभी लोग, इस तरह से आपको अपना हाथ रखना है ज़मीन पे और पैर को पीछे से किक करके और इस तरह से करना है आपको हैंड बैलेंस। देखो किक करने के लिए आपको मैं एक सिंपल एक्सरसाइज बताऊंगा, वो भी आप लोग ट्राई करना, जो कि बहुत ही ज़्यादा सेफ्टी है और उससे आप लोग बहुत ही आसानी से hand stand सीख सकते हो। तो देख लो आप लोग, फिर उसके बाद में इस तरह से करना है, आपको अपना हाथ इस तरह से रखना है और पैर को ऊपर किक करके और वॉल पे इस तरह से रखना है, इस तरह से। ये आप लोग जितना देर हो सके उतना देर आप लोग करो, जितना टाइमिंग आप लोग दे सकते हो उतना टाइमिंग दो इस एक्सरसाइज को करने के लिए। और फिर आप लोग धीरे-धीरे कोशिश करो अपने पैर को वॉल से हटाने की, इस तरह से।
तो देखो आपको अगर अपना बॉडी पीछे की तरफ से इस तरह से वॉल पे लेकर जाना है तो आपको इस तरह से करना होगा पहले, जिससे आपको इंजरीज होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम हो जाए। तो देख लो इस तरह से आपको रोल करना है, सिर्फ कुछ नहीं करना है। आपको अपने बॉडी को पहले उठाना होता है, उसके बाद में रोल करना होता है इस तरह से, इस तरह से देख लो, फिर से देख लो। इस तरह से।
तो गाइज यही था मेरा आज का वीडियो। और हाँ, मैंने बोला था कि आपको मैं एक सरप्राइज बताऊंगा। तो देखो मैंने एक बहुत ही अच्छी वीडियो बनाई है जो कि मेरे सेकंड चैनल फैंटेसी क्रिएशन पे अपलोडेड है। तो जाओ, ऊपर में कुछ लिखा हुआ आ रहा है, वहाँ से क्लिक करके आप लोग वो वीडियो देख सकते हो। बहुत ही अच्छी वीडियो है यार, जाओ देखो। और उस चैनल पे मैं इसी टाइप का वीडियो अपलोड करता रहता हूं, तो जाओ उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, जिससे मैं जब भी अपना लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं उस चैनल पे तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो जाओ चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो देखो और कमेंट करके बताओ कि किस तरह का मैंने ये वीडियो बनाया है, और अगर आपको पसंद आता है तो लाइक भी करना। तो इस वीडियो को भी जितना हो सके उतना शेयर कर देना, अपने दोस्तों के पास में शेयर कर देना, जिससे वो भी अगर hand stand सीखना चाहते हैं तो सीख जाएं। और कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसा लगा। तो यही था मेरा आज का वीडियो, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, bye bye.